फ्रेंड्स नमस्ते, गुड मॉर्निंग और बड़ों को प्रणाम, छोटों को प्यार। एक नए ब्लॉग में फिर से आपका स्वागत करती हूँ। Annu Dhanbadian चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स मैं कुछ चीज़ें शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मेरा जो इंस्टाग्राम आईडी है आ, अनुपमा वर्मा सिक्स फाइव वन के नाम से है। पता नहीं परसों दो दिन पहले से मैं देख रही हूँ कि मेरी आईडी में फॉलोअर्स तो बढ़ रहे हैं बट वो जब मैं अपना डिटेल्स चेक कर रही हूँ अकाउंट्स में जाके तो वो उसमें धीरे धीरे करके डिक्रीज़ होते चले जा रहे हैं। और मेरा अकाउंट रीच फाइव थाउज़ेंड के आसपास था, जो कि अब घटते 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 वो वन थाउज़ेंड आ गया है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो अगर कुछ दिक्कतें हैं तो प्लीज़ मुझे बताइए कि मैं कैसे उसको सॉल्व आउट करूँ। और मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं तो बार बार चेक भी कर रही हूँ। फॉलोअर्स तो मेरे डेली ही बढ़ रहे हैं इंस्टाग्राम आईडी में और यूट्यूब पे भी धीरे धीरे सब्सक्राइबर आ रहे हैं। तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर कुछ आईडी या अकाउंट्स में कुछ करना पड़ेगा तो प्लीज़ मुझे बताएँ कि कैसे क्या उसको सेटिंग्स किया जाता है, मुझे उतना आइडिया नहीं है। और इंस्टाग्राम पे पता नहीं क्या ऐसा हो गया है कि वो काम ही नहीं कर रहा है, अकाउंट मतलब एकदम स्टॉप हो चुका है। मैं पोस्ट कर रही हूँ और लाइक्स भी आ रहे हैं, व्यूज़ भी दिखाई दे रहे हैं, बट वो काउंट नहीं हो रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? अगर अगर आ, किसी ने मेरे अकाउंट से छेड़छाड़ किया है या फिर मतलब जो फॉल्स फॉलोअर्स होते हैं जो सिर्फ फॉलो करके छोड़ देते हैं, देखते नहीं हैं, फॉलोइंग जो भी रहते हैं, तो इस वजह से हो रहा है कि क्या है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो प्लीज़ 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 अगर आ, इसको ठीक करने का कोई उपाय है तो मुझे प्लीज़ बताएँ। और मेरे यूट्यूब चैनल में भी सब्सक्राइबर जैसे व्यूज़ तो उसमें टेन थाउज़ेंड क्रॉस दिखा रहे हैं, बट सॉरी <coughs> मतलब जब वो काउंटिंग हुआ है तो वो सिक्स थाउज़ेंड या सेवन थाउज़ेंड के आसपास है। तो ऐसा क्या सेटिंग्स है, तो अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ मुझे बताइए, मेरी मदद करिए। और अगर इंस्टाग्राम आईडी से मेरी कुछ छेड़छाड़ हुई है तो प्लीज़ मुझे बताइए, क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और यदि कुछ प्रॉब्लम है तो प्लीज़ जिसने भी कुछ भी किया हो, मुझे तो पता नहीं है, मैं किसी पे ब्लेम नहीं डाल रही हूँ, लेकिन अगर कुछ ऐसा है तो प्लीज़ मुझे बताइए कि कैसे मेरे जो जिस तरह के व्यूज़ पहले आते थे, क्योंकि मेहनत तो मैं कर ही रही हूँ, मुझे जब भी टाइम मिलता है मैं थोड़ा टाइम देती हूँ इंस्टा और यूट्यूब पे। तो बस आप लोग भी थोड़ा मुझे सपोर्ट करिए कैसे क्या किया जाता है, तो मैं भी कोशिश करूँगी कि और भी अच्छा कर पाऊँ। तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे बताइए कैसे क्या करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे इंस्टाग्राम आईडी का कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम देख रही हूँ मैं। इतने दिन से मतलब हो रहा था, अकाउंट रीच डाउन होते चला जा रहा था, <coughs> बट मुझे लगा कि हो सकता है कि सेटिंग्स में कुछ प्रॉब्लम है, बट ये क्यों हो रहा है मुझे अभी तक समझ में नहीं आया। और कल से मैं देख रही हूँ कि मतलब फॉलोअर्स का जो आइकॉन है वो पूरा स्टॉप हो चुका है। वहाँ पे देख रही हूँ कि धीरे धीरे करके बीच में तो बहुत ज़्यादा बढ़े थे, रोज़ पाँच छः फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं, बट कल से देख रही हूँ कि वो धीरे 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 करके कम होते चले जा रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है मुझे पता नहीं है, तो प्लीज़ मुझे बताइए क्या करना पड़ेगा। और आप लोगों का ढेर सारा प्यार चाहिए, आप लोगों का सपोर्ट भी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि हम लोग ये एक मात्र ये जो मोबाइल है, मोबाइल ही एक ऐसा ज़रिया भी हो गया है जहाँ पे इंसान अपने खुद के प्रॉब्लम्स और मेंटल पीस हो सकता है, क्योंकि इस चीज़ को मैंने भी फ़ील किया है। बहुत सारी तक प्रॉब्लम्स है लाइफ में, तकलीफ़ें हैं, चल रहे हैं, उतार चढ़ाव तो सभी के जीवन में आता है। बट जब से मैंने इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे थोड़ा टाइम देना स्टार्ट किया है, उसके बाद मुझे भी लगता है कि इधर उधर पे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए, अपने काम पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि कहने वाले तो बहुत कुछ कहते हैं, फलनवा की बहू ऐसा करती है, फलनवा की बेटी ऐसा करती है, बट जब प्रॉब्लम्स आते हैं तो कोई फलनवा नहीं आता है हमारे पास, ठीक है, कि बेटा तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, बहू तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, बट सिर्फ बड़ी बड़ी लेक्चर्स मारने आते हैं उन्हें, और जो काम कमियां हैं वही निकालने को आती हैं, और अच्छाइयाँ तो कभी गलती से भी हो सकता है कि काउंट किया गया हो, कभी नहीं। और बहुत कुछ देखा मैंने, बचपन से ही बहुत कुछ देखते आई हूँ, बट शादी के बाद लाइफ ही बदल गया पूरा। मतलब क्या और बोलूँ मैं, मतलब सोचा नहीं था, बट जो भी है उसको मैंने एक्सेप्ट किया, क्योंकि वो मेरी खुद की चॉइस थी। और उतार चढ़ाव तो सभी के जीवन में है, बट होता है ना कभी-कभी किसी एक इंसान, कोई एक इंसान ऐसा होता है जिसके आने से पूरी ज़िंदगी ही मतलब ऐसी बदलती है कि जिसकी आप उम्मीद भी ना कर सकें। और किसी के साथ अच्छा होता है तो वो बहुत आगे निकल जाता है, किसी के साथ अच्छा नहीं होता है, सपोर्टिव नहीं होती है, या हस्बैंड सपोर्टिव नहीं होते हैं, या फैमिली सपोर्टिव नहीं होती है, तो वो वहीं का वहीं रह जाता है, या उसके अंदर जो भी गुण होते हैं वो अवगुण में बदल जाते हैं। तो बस इतना ही कहना है कि कौन क्या बोलता है, पहले मैं बहुत सोचती थी और अपने आप को इस तरह से कभी भी ऑन स्क्रीन नहीं बात कर पाती थी। अब धीरे धीरे करके जब मैं, जब से मैं रील थोड़ा थोड़ा बनाना स्टार्ट किया तो मेरा जो एक हेजिटेशन था वो ख़त्म हो रहा है। अभी भी लगता है क्योंकि मैंने जैसा पहले भी बताया था, बाहर में मुझे रील बनाने में अच्छा नहीं लगता है। अच्छा लगने की बात नहीं है। पता नहीं कि कैसे नज़र से देखते हैं सभी तो थोड़ा सा अंदर से ख़राब लगता है कि ऐसे क्यों देख रहा है मुझे, या ऐसे क्यों देख रही है मुझे। बहुत सारी लेडीज़ भी हैं जो बहुत सारे टोंट कसती हैं, बोलती हैं कि अब इसकी मेहरारू ही कर रही हैं, ठीक है। अपना नहीं देखती हैं, सिर्फ़ दूसरे का देखती हैं, अपने बाल बच्चे क्या कर रहे हैं ये सब तो नहीं देखती हैं, बस दूसरे के पीछे लगे रहना है क्योंकि खा पी के उनके पास काम नहीं होता है, इसीलिए। तो बस मैं इतना ही कहना चाहती हूँ, जो भी <clears throat> इन्फ्लुएंसर्स है या इंस्टाग्राम पे अपने आप को लाए हैं, या जो भी लड़की है, जो भी लेडीज़ है, जो भी है, बच्चे हों, मैं सभी को एक ही बात करूँगी कि जो भी है या जो भी कर रहे हो, टोटल फोकस के अनुसार लेके करना, और इधर उधर कोई भी कुछ बोलता है इग्नोर, एकदम इग्नोर करिए, क्योंकि मुझे भी बहुत कुछ सुनना पड़ता है। मैं भी जानती हूँ मेरे मुँह पीछे बहुत कोई बहुत कुछ बोलता है। लाइक तो लगाते हैं, लाइक बटन तो बहुत आते हैं, लेकिन बहुत कुछ बहुत कुछ बोल जाते हैं। तो मैं अब आंसर नहीं करती हूँ, पहले मैं आंसर करती थी, लेकिन अब मैं आंसर ही नहीं करती हूँ। तो इसीलिए अगर किसी ने मेरी आईडी से छेड़छाड़ किया है तो प्लीज़ आईडी से छेड़छाड़ मत करिए। बहुत मेहनत के बाद, घर का सारा काम करने के बाद मुझे थोड़ा बहुत जो टाइम मिलता है वो मैं इस पे लगाती हूँ। फालतू के ये चोंचलेबाजी, इस लेडीज़ की चर्चा उस लेडीज़ से मैं नहीं करती, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ, बैठती हूँ सभी के साथ, लेकिन हाँ ये नहीं है कि मैं किसी की बुराइयाँ बतियाऊँ और कौन क्या कर रहा है उसके बारे में बोलूँ, तो ये सब नहीं करती। ये सब मुझे फालतू की जो बकवास चीज़ होती है वो मुझे पसंद नहीं है और मैं किसी के पीछे नहीं लगती। ये मेरी शुरू की ही आदत है, नेचर है मेरी। लेकिन शादी के बाद बहुत कुछ बदला, ठीक है। और और कुछ नहीं बोलना चाहती हूँ, बस अगर किसी ने किया है तो वो काफ़ी समझदार होगा, अगर वो देख रहा है या देख रही है, जो भी है वो काफ़ी समझदार है। आज के डेट में सभी समझदार हैं, बच्चे, बूढ़े, जो मिडिल एज के हैं, सभी कोई। तो मैं सभी से एक ही बात करती हूँ, भाई अपना देखो, दूसरे पे दिमाग मत लगाओ और किसी की आईडी से छेड़छाड़ मत करिए, क्योंकि अगर पता चला तो फिर समझ जाइएगा क्या होने वाला है। मैं अंदर तक नहीं अभी पहुँची हूँ, इतना मुझे पता नहीं है कि क्यों ऐसा हो रहा है, नहीं हो रहा है। भगवान ना करे कि किसी ने मेरी आईडी से छेड़छाड़ किया हो, ये सेटिंग्स का ही कुछ प्रॉब्लम हो, यही प्रॉब्लम निकले। लेकिन मुझे ये थोड़ा डाउट हो रहा है कि किसी ने मेरी आईडी से लग रहा है हम छेड़छाड़ किया है। तो अगर ऐसा नहीं हो तो बहुत अच्छा है, और अगर कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग मुझे प्लीज़ बताइए कि कैसे सेटिंग्स को मैं ठीक करूँ।
कि इंस्टाग्राम आईडी मेरी चलने लगे। चल रही है बट कुछ भी उसमें जो काउंटिंग ऐड होता है वो सब कुछ नहीं आ रहा है, मेरे रीच नहीं बढ़ रहे हैं, मेरे इनसाइट्स में कुछ नहीं आ रहे हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो मैं क्या करूँ इस टाइम पे अभी? और मैं यूट्यूब में भी यूट्यूब से भी कुछ कहना चाहती हूँ कि मेरी जो भी सब्सक्राइबर्स है या जो भी सब्सक्राइबर्स लड़का है या लड़की है या जो भी है, जो भी देख रहे हैं, कम एज के हैं, ज़्यादा एज के हैं तो प्लीज़ मैं इतना ही बोलना चाहूँगी कि देखिए, कोई भी बंदा या बंदी आज के डेट में बिना मेहनत के आगे नहीं बढ़ता है और कोई भी काम ऐसा नहीं है कि मेहनत नहीं लगता है। हम लोग एक रील बनाते हैं तो उसको तीन बार, चार बार, पाँच बार शूट करना पड़ता है, उसको ठीक से दिखाना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो किसी भी के भी काम को लेकर प्लीज़ उल्टा फुल्टा डिस्कस मत करिए, उल्टा फुल्टा ताने मत मारिए, क्योंकि कोई भी कुछ करता है तो सब कोई अपनी मेहनत से ही कर रहा है। जो भी आज खड़ा हुआ है अपनी मेहनत से ही खड़ा हो रहा है, किसी से मांग के नहीं खड़ा हो रहा है। तो मैं इतना ही करना चाहूँगी कि आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए और जो इस चैनल, जो भी मेरे चैनल को इस देख रहे हैं तो मुझे आगे बढ़ाइए, मुझे खुशी होगी। मैं भी चाहती हूँ मैं अपने पैर पे खड़ी हूँ और कुछ करूँ, बस मैं इतना ही कहना चाहती हूँ। मैं शादी से पहले जॉब करती थी, मेरी शादी के बाद मैंने जॉब छोड़ दिया था। फिर मैंने अभी आठ साल आठ साल के बाद मैंने जॉब स्टार्ट किया है, पर अभी भी मैंने जॉब को स्टॉप किया है बिकॉज़ अभी थोड़ा सा मेरे घर में दिक्कत चल रहा था, कुछ प्रॉब्लम्स थी, वो जब तक सॉल्व आउट नहीं होती है मैं अभी जॉब ज्वाइन नहीं करूँगी। तो करूँगी भी तो अब मैं अपने बेटे के एग्ज़ाम के बाद से ही फिर स्टार्ट करूँगी, क्योंकि मुझे सब कुछ देख के सब कुछ करना है, सब कुछ संभालना है, बच्चे को भी देखना है, क्योंकि मैं किसी भी सीमा को पार नहीं करना चाहती हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ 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 मुझे आप लोग सपोर्ट करिए और मुझसे यदि यदि मैंने कुछ गलत बोला होगा तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। और जो भी है प्लीज़ मुझे सपोर्ट कराइए, मुझे आगे बढ़ाइए, आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। और प्लीज़ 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 मेरे जो भी वीडियोज़ है या जो भी रील्स हैं उसे शेयर करिए आप लोग अपनों के साथ। और मैं भी अपने को आगे बढ़ते हुए देखना चाहती हूँ और चाहती हूँ मेरे भी जो भी प्रॉब्लम्स हो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। आप लोग मुझे सजेस्ट करिए कि मुझे क्या करना चाहिए, कैसे किस चीज़ को सॉल्व किया जाता है, क्योंकि मेरा यहाँ पे अपना कोई फ्रेंड नहीं है। मेरे जो भी फ्रेंड्स हैं सब कोलकाता में हैं। यहाँ पे एक फ्रेंड है और एक है मेरी ननद, ठीक है, बस यही है और कोई नहीं है। और बगल और एक मेरी मझली जेठानी रहती हैं, वो रहती हैं बस। और यहाँ पे मेरा अपना बोले तो मेरे फैमिली का कोई यहाँ नहीं रहता है। मेरे ससुराल वाले हैं यहाँ पे, बट मेरा खुद का जिनसे मैं कुछ कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं कि जो मैं मतलब दोस्त छोड़ के जो कि ऐसे भी कुछ चीज़ें होती हैं कि आप बहुत जिस पे ट्रस्ट करते हैं या जो मतलब एकदम पक्का फ्रेंड होता है, उसी से आप शेयर करती हैं। ऐसे तो हमें सबके साथ ऐसा कोई चीज़ नहीं है कि शेयर नहीं करती हूँ, बट वो भी बहुत क्लोज़ जो है मेरे साथ, उन्हीं के साथ मैं शेयर करती हूँ, ज़्यादा बाहर वालों के साथ नहीं। तो इसीलिए थोड़ा सा अकेला कभी कभी फ़ील करती हूँ अपने आप को, क्योंकि मैं सब कुछ छोड़ के आई थी यहाँ पे। अपने आपको एक नया, एक नए कदम कदम पड़ाव जब मैंने, पड़ाव पे जब पाँव रखा था तो बहुत कुछ सोचा था और बहुत कुछ सपने भी थे तो उस समय तो वो पूरे नहीं हो पाए। पता नहीं मेरी किस्मत में है भी या नहीं, मैं नहीं जानती हूँ तो लेकिन मैं इतना कहना चाहती हूँ कि मैं कोशिश ज़रूर करूँगी कि मैं अपने पैरों पे फिर से, जैसे मैं शादी से पहले थी, स्टैंड, अपने डिसीज़न अपने लेती थी, खुद लेती थी और उस पर मेरे फादर भी मेरा सपोर्ट करते थे, मेरे घर वाले भी मुझे सपोर्ट करते थे। तो मैं अभी भी वैसी चीज़ को फिर से, मैं थोड़ा सा परेशान थी, मेरा बच्चा उस समय छोटा था, बहुत दिक्कतें थी उस समय, उस टाइम पे। अभी मेरा बच्चा काफ़ी समझदार है, आठ साल का हो चुका है और मुझे नहीं नहीं लगता कि अब मतलब मुझे और भी टाइम वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी मैंने दस साल गंवा चुका है अपना। तो इसलिए मैं चाहती हूँ मैं अपने पाँव पे खड़ी हूँ, फिर से स्टैंड करूँ, अपने डिसीज़न खुद लूँ। तो आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है और प्लीज़ मुझे बताइए कि कैसे क्या करना है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग पे। Bye bye.